Everyone welcome back to Aman Ki Baat. हम हाजिर एक और वीडियो में। अब आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं तेलुगु ब्लॉकबस्टर जो कि अब पैन इंडिया रिलीज होने वाली है virupaksha के बारे में। Sai Dharam Tej की ये जो मूवी है बहुत सुर्खियां बटोरी इसने, बहुत अच्छा कलेक्शन किया वर्ल्ड वाइड भी, ओवरसीज कलेक्शन भी बहुत ज़बरदस्त आए हैं, तेलुगु कलेक्शन भी बहुत अच्छा आया है। और उसी के बाद मतलब जब रिलीज़ हुआ था उसी समय जो जिस तरह के रिव्यूज़ उसके आ रहे थे, इतने लोगों का कमेंट वगैरह आ रहा था कि भाई ये मूवी देखो, क्योंकि थ्रिलर एक ऐसा जॉनर होता है जो कि हर किसी को पसंद आता है। मतलब अच्छी थ्रिलर मूवी हर कोई क्रेव करता है, स्पेशली हमको तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है थ्रिलर मूवीज़। एंड इसका जितना भी हमको पता चला है कि ये बहुत ही बेहतरीन और आउट ऑफ the box कुछ मतलब जो देखा नहीं गया अब तक उस तरह का कुछ थ्रिलर है, क्योंकि थ्रिलर में वो न्यूनेस और वो कुछ अलग चीज़ लेके आना, अलग टाइप का ट्विस्ट और वो सब लाना, थ्रिल्स लाना, वो बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क होता है। एंड सुकुमार साहब जो हैं, उनके जो असिस्टेंट डायरेक्टर्स हैं जो कि अब डायरेक्टर बन रहे हैं, वो सारे के सारे अलग लेवल का छाप छोड़ रहे हैं। चाहे वो बुच्ची बाबू हों, चाहे अभी दसरा के जो डायरेक्टर हैं श्रीकांत वो हों, और virupaksha के डायरेक्टर देख लो, तो मतलब उस तरह से फिल्में काफ़ी उनके जो स्कूल ऑफ फिल्म मेकिंग है, Sukumar school of film making, वहाँ से बहुत ज़बरदस्त डायरेक्टर्स निकल के आ रहे हैं। अब जो फाइनली गुड न्यूज़ है वो बहुत लोग पूछ रहे थे इसके हिंदी के बारे में, हम भी बहुत वेट कर रहे थे इसके हिंदी वर्जन कब निकलेगा। आने वाला तो सेम टाइम पे ही था बट आया नहीं, बट चलो कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त है। लेकिन फिफ्थ ऑफ मई यानी कि अगले फ्राइडे को ये फिल्म जो है वो हिंदी के साथ साथ तमिल में एंड मलयालम में भी रिलीज होने वाली है। goldmines फिल्म इसको हिंदी वर्जन को रिलीज करने वाला है, तो काफ़ी अच्छा बात है। अभी रिसेंटली हम कोई मूवीज देख नहीं पा रहे हैं, बट मई से वहाँ से शुरू हो जाएगा एंड एक दो दिन में I will be back to normal, और उसके बाद जो भी फिल्में आएंगी सबके रिव्यूज़ वगैरह भी आएंगे। अभी आई बी सेवेंटी वन जो है विद्युत जामवाल का, वो भी आने वाला है ट्वेल्थ मई को, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत इंट्रिगिंग लग रहा है। uh, उसका भी कल एक और प्रोमो निकल के आया था, तो काफ़ी प्रॉमिसिंग लग रहा है। तो fifth of May is booked for Virupaksha and उसी के साथ साथ twelfth of May is booked for I B seventy one. अब देखते हैं, और मई में तो कुछ उतना बड़ा फिल्म और कोई दिख नहीं रहा है, एंड जून से तो फिर अलग ही लेवल का कांड होने वाला, जून में भर भर के फिल्म है। सो आप कितना एक्साइटेड हो virupaksha के हिंदी रिलीज को लेके, जरूर बताना कमेंट सेक्शन में। अगर आपने देखा है तेलुगु वर्जन में तो आपको कैसा लगा वो भी बताना, एंड हिंदी का अगर वेट कर रहे हो तो कितना वेट कर रहे हो वो भी बताना कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना ताकि कोई भी वीडियो कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो जाए। कुछ और बात करनी है, इंस्टाग्राम का लिंक होगा, वहाँ भी मैसेज कर सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you for watching.